और रोड से पश्चिम इधर भी बहुत ही बुरा हालात है। ये देखो रोड रोड है और आगे भी चल के दिखाऊंगा कि किस तरह से यहाँ परेशानी झेल रहे हैं ये लोग।
मंदिर भी है और आना जाना बहुत तकलीफ होता
तो वो चाहे तो रास्ता बन सकता है।
रोड जो हमारा है उसमें डाइवर्सन था, वो भी बंद कर दिया है लोगों ने।
मुझे ज़िंदगी का इतना तजुर्बा तो नहीं, लेकिन सुना है सादगी में लोग जीने नहीं देते। हे वो सब गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं अलाउद्दीन और आप देख रहे हैं AlauZone। तो आज ये व्लॉग नहीं है, व्लॉग के रूप में पब्लिक का रिएक्शन लेने जा रहा हूं। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहना, वीडियो को बीच में स्किप बिल्कुल ही नहीं करना है, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहना क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है। क्योंकि यहाँ मैं गरीब लोगों का रिएक्शन लिया हूँ, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, लास्ट तक बने रहेगा तभी आप लोग को समझ में आएगा। और वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना दबा के। अगर वीडियो देखने के दरमियान आपके मन में गुदगुदी फुदगुदी हो रही है तो खामोश मत रहना, वीडियो के नीचे कमेंट कर देना। तो चलिए जाके देखते हैं वीडियो कैसा वहाँ का रिएक्शन रहता है। तो आप लोग वीडियो में अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दिखाना। तो चलो अभी जाके देखते हैं वहाँ का रिएक्शन। तो मैं पहुँच गया हूँ बेता परसा पंचायत में और बेता परसा पंचायत का ये हाट बाज़ार है। हाट बाज़ार पे मुसर टोल पनपी टोल है। ये पनपी टोल का मोहल्ला है जो वार्ड नंबर पाँच है। वार्ड नंबर पाँच है। वार्ड नंबर पाँच में रोड का हालात ये है। ये देखो किस तरह से परेशानी झेल के आ रहे हैं ये लोग। ये उधर भी मकान है, वो लोग कैसे आ रहे हैं यहाँ पे देख पा रहे होंगे कितना सारा पानी लगा हुआ है। और उधर जाएंगे तो और ज़्यादा पानी रहता है। ऐसा मैं वीडियो में दिखा दूंगा किस तरह से पानी लगा हुआ है मोहल्ले में। और ये रोड है, ये रोड है और आगे भी चल के दिखाऊंगा कि किस तरह से यहाँ परेशानी झेल रहे हैं ये लोग। और ये रोड पास भी हो गया है ना, बताया जा रहा है ये रोड पास हो गया है। और ये कई कई मुसलसल कई सालों से ये लोग परेशानी झेल रहे हैं यहाँ पे। तो आइए इस मोहल्ले के जो लोग हैं उनसे बात कराते हैं और कैसे वो लोग परेशानी झेलते हैं उन्हीं से पूछ लेता हूँ। तो ये हमारे अजीज़ साथी हैं, तो इन्हीं से पूछ लेता हूँ। ये, ये मोहल्ले में इनका भी घर पड़ता है। हाँ, तो क्या नाम है?
है। विलक्षण सादा है मेरा। इस मन, घर में मंदिर भी है और आना जाना बहुत तकलीफ होता है। इतना इतना पानी हेल कर इधर इस पार जाता है, जब जरूरी होता है तो इधर से जाने आने पड़ता है।
तो ये तो गांव के मुखिया वार्ड सदस्य को है क्या है?
बहुत परेशानियां हो रही है। को, कोई सुनवाई नहीं ले रहा है। उन लोग बोल रहा है कि बिल पास हो गया, इधर से बोलता है कि उधर रख दिया है। क्या किया क्या नहीं किया उन्हीं लोग का मालूम।
बिल पास हो गया मतलब।
जी बिल तो पास पास हो
हाँ, तो बताया जा रहा है कि बिल पास हो गया है रोड का। और कई साल से ये परेशानी झेल रहे हैं आप लोग?
गया। तीन साल से हो रहा है ऐसे ही।
तीन साल से ये लोग परेशानी झेल रहे हैं और देख सकते हैं कितना बुरा हालात है ये रोड का।
हाँ, इतना इतना पानी हेल कर यहाँ तक आता है।
इतना गंदा पानी हो गया यहाँ पे जमा होने के बावजूद कि पैर में काटता है पानी, इतना चुभता है यहाँ का पानी और कीचड़ भी बहुत है। तो ये परेशानी इन लोग को अभी बारिश का टाइम आया है ना, तो तीन से चार महीना बारिश चले जाएगा तो भी यहाँ पे चार पाँच महीना परेशानी रहता है।
तो देख सकते हैं किस तरह से ये लोग परेशानी झेल के अपने घर पे पहुंच रहे हैं। इतना सारा पानी हेलने के बाद वो अपने घर पहुंचेंगे, जो तालाब के ऊपर इसका घर है। तो ये जो थोड़ा सा ही रोड है चलने के लिए और ये बाजू में दोनों तरफ तालाब है। तो बाजू में तीन से चार फीट का गहराई है। अगर बच्चे अकेले में आते हैं, अगर बाय the way उधर गिर जाए तो वो डूब भी सकते हैं। तो इतना सारा परेशानी झेल के ये लोग गुजारा कर रहे हैं और अपने घर आ जा रहे हैं। तो बहुत ही मुश्किल भरा ये रास्ता है।
तो देखा आप लोगों ने किस तरह से परेशानी झेल के यहाँ के औरत और बच्चे गुजर रहे रास्ते पे, और बहुत ही बुरा पोजीशन है रोड का। जैसे देख लिया आप लोगों ने कितना बुरा हालात है। और ये बताया जा रहे, मोहल्ले वाले बता रहे हैं कि ये रोड पास भी हो गया है। जो इस मोहल्ले के मुख्य हजरात है, अगर वो चाहे तो रास्ता बन सकता है, तो ये अब तक क्यों नहीं बना पाया है। ये वो लोग हैं जो बहुत ही मेहनती होते हैं और बहुत ही मेहनत करके गुजारा करते हैं। गांव में जितने रईस कहलाते हैं, जिसके पास दस पाँच बीघा ज़मीन है, उन लोगों को काम और ज़रूरत पड़ता है तो यही लोग जाते हैं उन लोग के सेवा में, क्योंकि गरीब के बगैर अमीर जी ही नहीं सकता है। में इन लोग का पूरे पंचायत में ज़रूरत पड़ता है और सबके ये ऐसा ज़माना है कि लोग पैसे लेके भी काम नहीं कर देते हैं, और ये लोग बहुत ही थोड़े पैसे में लोगों के काम आते हैं और काम कर देते हैं, फिर भी उनका मोहल्ला ऐसा रहेगा तो ये बहुत ही गलत बात है, क्योंकि जो बहुत ही मेहनती है और उनका मोहल्ला ऐसा है तो ये बहुत ही शर्म की बात है। तो ये भाई साहब है, मिल गए हैं, इनका भी घर पड़ता है इसी गली में, तो इनसे ही पूछते हैं क्या दिक्कतें आ रही है और कैसे गुजारा कर रहे हैं।
ये भी घर मेरा ये टूट गया है।
हाँ भाई, क्या नाम है?
<clears throat> मेरा नाम वीरेंद्र सदा है। देखिए ऐसा है कि हमारा जो रास्ता है ना, इधर पानी निकलने का जगह नहीं है। जहाँ जगह था वहाँ आदमी घर बना दिया है, वहाँ पानी निकलने का जगह नहीं है, तो पानी इसी में जमा रहता है। पानी पानी आ सकता है लेकिन पानी जाने जाने का रास्ता नहीं है। रोड जो हमारा है उसमें डाइवर्सन था, वो भी बंद कर दिया है लोगों ने और वहाँ घर बना दिया है।
रोड का जो हालात है बहुत ही बेकार है, जैसा देख सकते हैं तुम लोगों का कितना बेकार है। और यहाँ पे मंदिर भी है और सोमवार को यहाँ पे छोटा सा मेला लगता है। यहाँ पीछे मंदिर है, इधर कौन सा मंदिर है भाई?
यही मंदिर है, शिव शिव मंदिर है, महादेव मंदिर है।
शिव महादेव मंदिर है इधर। जहाँ मंदिर है वहाँ पर का रोड ख़राब होना ये तो गलत बात है। सरकार को चाहिए कि फटाफट इसका काम शुरू करा दे, जैसे ही बारिश का टाइम चले जाता है अगले साल ये चीज़ इन लोग को ये दिक्कत ना झेलना पड़े, क्योंकि यहाँ बहुत ही परेशानी झेलना पड़ रहा है इन लोगों को। और जब जहाँ पे मंदिर है तो वहाँ पे रोड अच्छा होना ही चाहिए था। और आपका काम यहाँ से ये बनता है कि वीडियो को देख के ठहरे मत, ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, ताकि शेयर करने से लोगों को मदद मिलेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा लोग देखेंगे वीडियोज़ को उतना ही जल्दी से जल्दी हो सकता है इन लोग को मदद मिलेगा। मैं अगर अपने लिए वीडियो बनाता तो ये मोहल्ले में नहीं आता, मैं इन लोग के सिफारिश से वीडियो बना दिया हूँ। तो आपका काम बनता है कि वीडियो को शेयर कर दे, दबा के परसा रज़वी किंग को Follow कर ले और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दे। तो वार्ड नंबर पाँच में रोड से पूरब भी बुरा हालात है और रोड से पश्चिम इधर भी बहुत ही बुरा हालात है। ये देखो रोड, ये एक अच्छा खासा रोड है गांव में गुजरने का, और इधर जो है ये ढलाई हो गया है ये रोड, ये रोड सीधा उधर जाता है गांव तक। लेकिन ये भी एक रोड है, बहुत ही अच्छा खासा रोड है, यहाँ लोगों के गुजरने का रास्ता है। लेकिन यहाँ भी पानी जमा है। ये भी पानी वो है जहाँ बारिश ख़त्म हो जाने के बावजूद भी यहाँ पे पानी महीना दो महीना रह ही जाता है। सैलाब आता है, आके चले जाता है, परेशानी से तीन दिन से चार दिन का रहता है, लेकिन ये परेशानी महीना दो महीना तक इन लोगों को झेलना पड़ता है। तो वार्ड नंबर पाँच में रोड के पूरा भी बुरा हालात है और रोड के पश्चिम भी बुरा हालात है। मैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर इन लोगों से राय लिया और यहाँ के मोहल्ले, यहाँ के पब्लिक से मैंने कुछ Public Reaction लिया, तो वो चीज़ों को मैंने दिखा दिया। अब ये काम किसका है नहीं है ये तो ये मोहल्ले वाले जानेंगे। ये वार्ड नंबर पाँच है तो सबको मालूम है ये काम किसका है। तो देख सकते हैं कितना बुरा हालात है ये मोहल्ले का, ये रोड का। ये रोड है, बोला जा रहा है रोड पास हो गया है, वार्ड नंबर पाँच का ये रोड है, पनपी टोल है। और ये रोड बहुत ही ख़राब होने के कारण बहुत आने जाने में परेशानी हो रहा है। बारिश रुके छः से सात घंटा हो गया है, लेकिन पानी यहाँ से निकलने का कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए यहाँ पे बहुत ही कीचड़ हो गया है। और ये कीचड़ मुसलसल ये तो डेढ़ दो महीना यहाँ पे रह ही जाता है। और पानी की बात करेंगे, उस घर के पीछे जो दिखाया हूँ वहाँ पे पानी तो छः से सात महीना रह जाता है। तो ये सारा परेशानी झेलना पड़ता है। सरकार चाहे तो कहीं से रास्ता निकाल सकता है, लोगों को मदद दे सकता है। और अभी विधानसभा का इलेक्शन आ रहा है, तो कैसे लोग कैसे यहाँ पे वोट मांगने आएंगे? और जब रास्ता नहीं है तो अंदर कैसे घुसेंगे? अंदर नहीं घुसेंगे तो ये मोहल्ले वाले आपको कैसे जानेंगे? तो रोड का हालात तो इधर बहुत ही ख़राब है। जो मेन रोड है एन एच एक सौ चार, उसका भी हालात बहुत ख़राब है। वो तो वो उसको तो छोड़ दो, लेकिन गली मोहल्ले वाले जहाँ पे लोग घर बनाए हुए हैं उन लोग को घर से निकलने में बहुत तकलीफ़ झेलना पड़ता है, बहुत ही परेशानी झेलना पड़ता है। जैसा देख सकते हैं इधर, और ये बहुत ही पॉपुलर मोहल्ला है जो हाट बाज़ार है यहाँ का, बेता परसा पंचायत का हाट बाज़ार है और पनपी टोल। तो जो जैसा था वो चीज़ों को मैंने एक्सप्लोर करा दिया और दिखा दिया है। ये बेता परसा पंचायत का ये मेन रोड है हाट बाज़ार जाने का। ये बहुत ही पॉपुलर मोहल्ला है, पंचायत बहुत ही फेमस है और ये इधर बाज़ार लगता है, तो सभी लोग को यहाँ आने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये रोड तो सही है, लेकिन जिनको घर जाने का जो रोड है वो रोड ख़राब है। और इधर भी इधर भी है, बहुत ही बुरा रोड है। वो अगर आगे मौका मिला तो उधर का ही वीडियो बना के डालेंगे। तो कैसा था वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर देना। आप लोग जहाँ भी हो जैसे भी अपना ख्याल रखना। मिलते हैं फिर एक और धागे वीडियो के साथ।
में राजनीति में यहाँ सबसे ज्यादा पैसा क्यों है?
Thanks for watching.
पब्लिक को नहीं दिखता वैसे वाला पैसा क्यों है? पब्लिक की सेवा फिर पैसे वाला नेता क्यों है? मुंबई।